गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल तो I am so sorry, वो पिछली बार जो फर्स्ट लेसन था आपका Keshavananda Bharati का वो एक्चुअली एंड हो चुका था अब्रप्टली, ठीक है, अपने आप ही बेसिकली, ठीक है, वो पोज होकर सेव हो चुका था, इसलिए मैं इसको आप इसको मैं दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसके आगे से, ठीक है। तो it's a continuation of a last lesson. तो अभी तक हमने आर्ग्यूमेंट देखे थे, आर्ग्यूमेंट में हम देख रहे थे तो इसमें फंडामेंटल इनका सेकंड आर्ग्यूमेंट था। पहले हमने सज्जन सिंह केस वाला देखा, जिसके अंदर हमने क्या देखा था, जो हमारा बेसिक फीचर प्रिंसिपल था, ठीक है। नेक्स्ट इनका आर्ग्यूमेंट होता है पिटिशनर्स का कि protection of right to property, जो अंडर आर्टिकल 19(1)(f के अंदर हमें प्रोटेक्शन है, वो आपका ट्वेंटी फोर्थ और twenty fifth article constitution amendment act है वो लेकर के जा रहा है हमसे छीन के, तो इनका ये कहना था। अब दूसरी तरफ बात आती है आपके रिस्पोंडेंट की। रिस्पोंडेंट कौन थे? आपके केरला गवर्नमेंट। अब ये क्या कहते हैं, ध्यान से सुनना, बहुत बहुत मज़ा आने वाला है आपको, यहाँ पर कनेक्ट करोगे आप। ये कहते हैं कि केरला गवर्नमेंट कहते हैं कि जो पहली बात तो ये है कि पावर ऑफ पार्लियामेंट है ना, अमेंड अमेंडमेंट करने की कॉन्स्टिट्यूशन में, वो एब्सोल्यूट है और वो अनलिमिटेड है, ये इनका मानना था। ये कहते थे, क्यों? क्योंकि ये कहते थे कि जो प्रियम्बल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें सोशो इकोनॉमिक ऑब्लिगेशन है sir and ma'am, socio economic obligation. अब इनको फुलफिल करने के लिए हमें जो है कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए बेसिकली पार्लियामेंट के ऊपर, ठीक है। तो पार्लियामेंट की जो पावर है अमेंड करने की, it's totally an absolute and unlimited power, ये इनका कहना था स्टेट गवर्नमेंट का, केरला। अब इनका अदर आर्ग्यूमेंट अदर आर्ग्यूमेंट क्या था गवर्नमेंट का, ये कहते हैं कि अगर ऐसा होने लगा, बेसिकली हमारा स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बेस्ड है हमारे इगैलिटेरियन सोसाइटी के कॉन्सेप्ट पे, इगैलिटेरियन सोसाइटी के कॉन्सेप्ट पे। तो अगर हम अगर हम अगर बेसिकली पावर जो है अमेंडमेंट करने की और कोई भी चेंज करने की कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, अगर उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं बेसिकली पिटिशनर्स का जो आर्ग्यूमेंट है, तो हमारा हर लॉ बनाया हुआ वो अगर कॉन्फ्लिक्ट में आएगा फंडामेंटल राइट्स के, तो ये हमारी बेसिकली जो कॉन्फ्लिक्ट आने के कारण इकोनॉमिक ऑब्लिगेशन है, सोशो इकोनॉमिक ऑब्लिगेशन जो है, वो इनको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, कंप्लीट ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और जो अंडर आर्टिकल थर्टी वन सी है उसके अंदर ये क्या करते हैं कि बेसिकली बैन हटा देते हैं स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट के ऊपर अंडर आर्टिकल 14, 19 और 31, ताकि ये जो है लॉ बना सकें in continuation of their social eco obligation पूरी करने के लिए, ठीक है। तो ये कहते हैं कि अगर फंडामेंटल राइट्स के बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट में आ गए तो हम नहीं कर पाएंगे वो। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट है, वो सुनना बहुत ज़्यादा ज़्यादा ही एक्सट्रीम लेवल का है वो। इसमें ये कहा गया, ये बेसिकली Keshavananda Bharati में आ, पैराग्राफ 11 में लिखा हुआ है ये वाली बात कि रिस्पोंडेंट जो है उन्होंने इतना भी क्लेम कर दिया कि पार्लियामेंट जो है fundamental rights of speech, expression and form of association, union and freedom of religion को एब्रोगेट कर सकती है, ठीक है, एब्रोगेट भी कर सकती है। सेकंड, डेमोक्रेसी को रिप्लेस्ड भी कर सकती है। इन्होंने कहा कि डेमोक्रेसी को रिप्लेस्ड भी कर सकती है and can establish a one party rule. तो ये बेसिकली पैरा 11 में लिखा है Keshavananda Bharati में, तो जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम है। अब इसके अंदर देखो बेसिकली जजमेंट आया क्या, हमने अभी तक आर्गूमेंट देख लिया, बैकग्राउंड देख लिया, इंट्रोडक्शन देख लिया। जजमेंट क्या है, ऑफकोर्स सेवन इज टू सिक्स की मेजोरिटी थी उस टाइम पे पार्लियामेंट। बेसिकली ये क्या कहा, क्या कहा गया सुप्रीम कोर्ट ने कि पार्लियामेंट जो है वो कर सकती है कोई भी पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और प्रोविजन को अमेंड कर सकती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कंडीशन अप्लाई है, देख रहे हो आप यहाँ पे, ये बेसिकली मैंने किया है, अभी आपको समझाऊंगा, समझ में आएगा। देखना इसने इस, इसमें इस वर्डिक्ट के अंदर सुप्रीम कोर्ट बेसिकली पास हो चुका था, तो ये कहते हैं कि पार्लियामेंट जो है कोई भी प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है अमेंड कर सकती है, बट इन्होंने कहा था कि पार्लियामेंट की जो पावर ऑफ अमेंडमेंट है वो होती है आपके अंडर आर्टिकल 368, है ना। सेकंड, सेकंड इन्होंने कहा कि बेसिकली जो आर्टिकल 13 है, आर्टिकल 13 उसके अंदर लॉ की डेफिनेशन दे रखी थी। इन्होंने कहा था कि ना तो कॉन्स्टिट्यूशन और ना ही आपका अमेंडमेंट, ये दोनों ही लॉ की डेफिनेशन में नहीं आते हैं। तो क्या आता है लॉ के डेफिनेशन में? लॉ की डेफिनेशन में वो आएगा जो स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट लॉ बनाएगी, ठीक है। अंदर और अंडर आर्टिकल 13(2 का मतलब ये नहीं है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन है बेसिकली लॉ, लेकिन जो लॉ बनाया, बनाया गया है आपके स्टेट लेजिस्लेचर और जो पार्लियामेंट है, दैट इज़ आपका subject to provision of constitution, है ना। देखो इसका ओवरऑल मतलब पता है क्या है? इसका ओवरऑल मतलब ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो आपका सुप्रीम लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो आपका सुप्रीम लॉ है, विच इज़ नॉट इन, जो कि हम इसको ले सकें अंदर आर्टिकल 13 के दायरे में, इट्स दायरे से अलग है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, सुप्रीम लॉ है। तीसरी बात ये कहते हैं कि जो अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है ना, is an exercise of constituent power, ठीक है, जैसे कि गोलकनाथ केस में हुआ था, ठीक है। तो गोलकनाथ केस में जो हुआ था उसको इन्होंने रॉन्ग करार दे दिया बेसिकली, ठीक है, कि जो उस केस में हुआ था basically majority of the Golaknath cases with respect to उसको रॉन्ग इन्होंने करार दिया। नेक्स्ट आता है आपका there are no express limitations to the power of amendment, ठीक है, कि लिमिटेशंस जो हैं बेसिकली पावर ऑफ अमेंडमेंट पे वो नहीं है, एक्सप्रेस नहीं करते हैं।
सेकेंड आता है आपका फिफ्थ पॉइंट, इसके अंदर कहते हैं कि there is no inherent, inherent limitation on the power of power of amendment, यानी कि पार्लियामेंट जो है कुछ भी अमेंड कर सकती है, ठीक है, और ना तो प्रियम्बल उसको रोक सकता है ना आर्टिकल थर्टी ना उसका रोक सकता है आपको, ठीक है। लास्ट पॉइंट आता है इसका, ये कहते हैं कि power to amend is wide and unlimited, ये तो इन्होंने मान लिया, ठीक है। The power to amend means power to add, alter और repeal any provision of the constitution. बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ। इन्होंने कहा था कि पावर ऑफ अमेंडमेंट में क्या आती है आपके, ऐड कर लो, ठीक है, ऑल्टर कर दो उसको, या फिर रिपील कर दो। हुए भी हैं आज तक काफ़ी सारे, आज भी होते हैं, है ना। तो ये इन्होंने अमेंडमेंट का मतलब बताया इसके अंदर। सुप्रीम कोर्ट, अब इन्होंने थोड़ा सा फिलोसॉफिकल बेसिस पे यहाँ पर कोई बातें करी, देखिए मैं आपको बताता हूँ, अपने आंसर में यूज़ करना। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा इसके अंदर कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो first and foremost social document है। सबसे पहले तो ये एक सोशल डॉक्यूमेंट है, और जो फंडामेंटल राइट्स हैं, डी पी एस पीज़ हैं, ये सब जो हैं वो बेसिकली कॉन्शियंस हैं। किसका? आपका कॉन्स्टिट्यूशन का। These are the conscience of the constitution, ठीक है। तो अगर कोई ड्यूटीज़ इम्पोज करेगा, बेसिकली अब स्टेट ही तो करेगा, अपनी ड्यूटीज़ को इम्पोज करेगा, तो उसके लिए फंडामेंटल राइट्स को अब्रिज करना तो इसमें पड़ेगा ही, ठीक है, कुछ सर्टेन रिस्पेक्ट्स में, जिसको हम क्या बोलते हैं आज, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस, है ना। स्टेट जो हैं अगर कुछ उन्हें ड्यूटीज़ हैं, अगर वो उन्हें उन, उन्हें इम्प्लीमेंट करेगा तो कुछ ऐसे राइट्स हैं जो कि अब्रिज होंगे, ठीक है। तो ये बताया गया था इसके अंदर आपके सुप्रीम कोर्ट के जो बेसिकली इस वाले केस के अंदर, अ, इन्होंने यहाँ पर ऑब्जर्व किया, ठीक। नेक्स्ट बात आती है इंपॉर्टेंट, जो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन मैंने आपको अभी बता दिया। उसके बाद ये कहते हैं कि जो ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है वो वैलिड है, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है वो वैलिड है, जो कि मैंने आपको बताया था कि किसके अंदर डाल दिया इसको, आपका नाइन्थ शेड्यूल के अंदर। अब इनके सामने एक क्वेश्चन आता है कि किस एक्सटेंट तक कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया जा सकता है। तो इन्होंने कहा कि, अ, basically a doctrine of basic structure होती है जिसके अकॉर्डिंग पार्लियामेंट का पावर जो है वो कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोविज़न को बेसिकली अमेंड कर सकती है, लेकिन it can not in any manner in feature से इंटरफेयर नहीं करना चाहिए वो अमेंडमेंट, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो डॉक्ट्राइन है, ये जो प्रोविजंस हैं, they are the fundamental to the constitution, इनके बिना कॉन्स्टिट्यूशन वो हो जाए, स्पिरिटलेस हो जाएगा, ठीक है। ये कहा गया सुप्रीम कोर्ट के थ्रू, है ना। सेकंड, अगर हम बात करें in context to the twenty fifth constitution amendment act, इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, इसने इसमें बेसिकली ये कहा गया था कि इसका फर्स्ट पार्ट जो है इस वाले अमेंडमेंट का वो तो वैलिड है, लेकिन जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट के अंदर क्या था कि जो आपके डी पी एस पीज है ना, डी पी एस पीज किस में आते हैं आपके under part fourth of Indian constitution, ये ओपन रहेंगे आपके जुडिशियल रिव्यू के। इन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपका फर्स्ट पार्ट तो वैलिड है टोटली, बट सेकंड पार्ट में इन्होंने कहा कि जो आपका डी पी एस पीज को इम्प्लीमेंट कर जो आप करोगे वो बेसिकली ओपन है जुडिशियल रिव्यू के। तो डी पी एस पीज आ गए अब जुडिशियल रिव्यू के अंदर, है ना। अब बात करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट की, जिसके अंदर जो इनका केरला वाला एक्ट था, ठीक है, क्या, उसको बेसिकली इन्होंने क्या कहा कि ये अमेंडमेंट तो चलो ठीक है वैलिड है, लेकिन अगर आप कोई लो नाइन शेड्यूल के अंदर डालते हो और अगर ये एब्रोगेट करते हैं एनी प्रोविजन ऑफ आपका basic structure doctrine, then they can be called into the law under the court. इसको चैलेंज किया जा सकता है और जुडिशियल रिव्यू भी इसका हो सकता है, ठीक है। ओवरऑल नाइन शेड्यूल को लेकर के आए, आए गए थे किसके अंदर, जुडिशियल रिव्यू के अंदर, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा कि ट्वेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट आपका ठीक है, गुड, लेकिन अगर शेड्यूल नाइन के अंदर आप कोई लॉ को डालते हो और अगर वो एब्रोगेट करता है किसी भी बेसिक एलिमेंट को इस डॉक्ट्राइन की और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की, then they can be easily challenged in any court और जुडिशियल रिव्यू होगा इसका। अब इसका बेसिकली इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस यही है कि इसने गोलकनाथ केस, अभी मैंने आपको बताया ऊपर यहाँ पर कि किस तरीके से इसने गोलकनाथ केस को ओवर रूल्ड कर दिया, जहाँ पर बहुत एक्सट्रीम लेवल पे पार्लियामेंट की पावर को प्रोटेक्ट करने की बात कही गई थी। देखना पुराने लेसन में जा करके, इसके पहले वाले केस नंबर फाइव में, है ना, तो उसमें बताया मैंने। इन्होंने ये कहा कि इसको तो ओवर रूल कर दिया इन कॉन्टेक्स्ट टू द आपका पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, है ना। बेसिक स्ट्रक्चर को, स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन को लेकर क्या है, और ये बत-, बताता है आपके जुडिशियल क्रिएटिविटी को, जुडिशियल क्रिएटिविटी जो आजकल काफ़ी कम हो गई है, ठीक है। चलो वो कोई आ, किसी और दिन डिस्कस करेंगे उसको। अब बात आती है यहाँ पर illustrative list of following items यहाँ पर दिए गए थे, जैसे कि, जैसे कि यहाँ पर एक कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट अभी तक नहीं दी गई है, बस केसेस के थ्रू हम एनालिसिस कर सकते हैं जो वेरियस जजमेंट्स में आते हैं कि इस वाले केस के अंदर बता दिया गया, जैसे कि राइट टू लाइफ को काफ़ी बार बताया गया था, सेक्शन 377 में बताया गया था कि right to live with dignity is आपका पार्ट ऑफ फंडामेंटल राइट्स और आपका बेसिकली बेसिक स्ट्रक्चर, है ना। तो इस, इस तरीके से बात थी। तो इलिस्ट्रेटिव लिस्ट दी गई जिसके अंदर था supremacy of the constitution, sovereignty of India, republican and democratic form, free and independent judiciary. तो इस तरीके से कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट दी। अब आप मुझे नीचे कोई पांच, अ, एलिमेंट्स बताओ जो कि आपके अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर होने चाहिए, ठीक है, जो हैं वो मत बताना, होने चाहिए ये मुझे बताओ, बहुत इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए करने में, ठीक है, तो करो। नेक्स्ट आता है आपका अब अभी तक हम कहें केस टू केस बेसिस पर अगर हम कहें केसेस के थ्रू अराउंड ट्वेंटी ऐसे एलिमेंट्स हैं जो सुप्रीम कोर्ट अभी तक इसके अंदर ऐड कर चुकी है, है ना, थ्रू न्यूमेरियस केसेस। अब ये बेसिक्स बेसिकली मानेंगे कैसे कि ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, तो ये जो बेसिक्स है ना वो case to case basis depend करेंगे आपके। सुप्रीम कोर्ट बेसिकली डिसाइड करेगी केस टू केस बेसिस पे कि कौन सा फीचर और पर्टिकुलर फीचर आपका कॉन्स्टिट्यूशन के लिए बेसिक है, ठीक है, ताकि उसकी स्पिरिट नहीं हार्म हो कभी भी, ठीक है। तो ओनली जुडिशरी ये डिसाइड कर सकती है कि क्या बेसिक फीचर होता है कॉन्स्टिट्यूशन है, और लिस्ट भी वही देगी, ठीक है। तो इसके अंदर अब आता है इसके बाद इम्पैक्ट की। तो इम्पैक्ट क्या हुआ इसका, तो इम्पैक्ट वही बहुत ज़्यादा हमेशा से रही है जो जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव की टसल, बेसिकली एग्जीक्यूटिव और यहाँ पर हम लेजिस्लेचर को भी ले सकते हैं। जुडिशरी और लेजिस्लेचर की जो टसल थी वो यहाँ पर हुई। इनका इम्पैक्ट ये हुआ कि पॉलिटिकल कॉन्ट्रोवर्सीज हुई इस जजमेंट के अराउंड, और जस्टिस ए एन रे को बेसिकली चीफ जस्टिस बना दिया गया, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया गया, और सरपास किया इन अदर थ्री जजेस को, जो थ्री सीनियर मोस्ट जजेस थे बेसिकली उनको सरपास करके जस्टिस ए एन रे को बना दिया गया चीफ जस्टिस। ये बेसिकली, बेसिकली कन्वेंशंस होते हैं कि जो सीनियर मोस्ट जज होगा वही आपका चीफ जस्टिस बनेगा, अभी भी ऐसा होता है, लेकिन उस टाइम पे ऐसा नहीं था। इंदिरा गांधी ने उठा करके बना दिया, चीफ जस्टिस बना दिया एन रे को। अब एन रे बेसिकली अब बेसिकली थोड़े से बायस हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो एन रे ने क्या किया, थर्टीन जजेस की बेंच बनाई वापस से, जो Keshavananda Bharati case का रिव्यू कर सके। लेकिन सिर्फ दो दिन के डिस्कशन के बाद इसको डिसॉल्व कर दिया गया। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा था कि कोई भी अभी तक रिट रिट पिटिशन फाइल नहीं हुई है, ठीक है, या फिर कोई रिव्यू पिटिशन, रिट नहीं, रिव्यू पिटिशन अभी तक फाइल नहीं हुई है इस केस को लेकर के, और सिर्फ एक ओरल, सिर्फ एक ओरल रिक्वेस्ट के बेसिस पर इसको रिव्यू करना is not a proper procedure to review act of the constitution, I mean the verdict of a judiciary, ठीक है। तो इन्होंने ये कहा कि जब तक रिव्यू पिटिशन नहीं आएगी हम इसको रिव्यू नहीं करेंगे, और ये डिसॉल्व हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद गवर्नमेंट जो थी इंदिरा गांधी की थी, आप सबको पता है, इस वाले वर्डिक्ट को नलीफाई करने के लिए forty second constitutional amendment act लेकर के आया गया, और ये टसल जो है वो बहुत भारी पड़ेगी आगे जा करके, ठीक है, काफ़ी बड़ी मात्रा में। उधर सुप्रीम कोर्ट जो है अपने वर्डिक्ट्स में आने वाले उनमें बताया गया इनको बेसिकली कि क्या बेसिकली बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन है, ठीक है। इसमें basically forty second constitution amendment act के थ्रू इन्होंने बता दिया कि पार्लियामेंट की जो पावर है अमेंड करने की, वो प्रोवाइड करती है validity of no constitution amendment shall be called in question in any court on any ground. ठीक है, चाहे कुछ कर लो, जुडिशियल रिव्यू कोई भी ग्राउंड पर नहीं होगा। ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू बोला गया था। अब आगे क्या होता है, आगे की कहानी क्या है वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा आगे। और लक्ष्मीकांत चली रही है, लक्ष्मीकांत के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है कि ये जो टसल थी कहाँ तक गई थी, है ना। डोंट वरी, हम केसेस के थ्रू भी पढ़ रहे हैं, हम इसको थ्योरी के थ्रू भी पढ़ेंगे और इवेंट्स के थ्रू भी पढ़ेंगे लक्ष्मीकांत के साथ साथ, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा कॉम्प्रिहेंसिव चल रहा है, क्रोनोलॉजी में चल रहा है, मिस मत करना, शेयर करो जितना हो सके इनको, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेसन में। तो ये दो पार्ट्स हो गए आपके, बेसिकली एक पार्ट में बनाता हूँ मैं, लेकिन ये दो पार्ट हो गए, ठीक है। चलो कोई नहीं, अगला लेसन जो आएगा आपका वो आएगा basically A D M, A D M Jabalpur versus Shivkant Shukla 1976, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेसन में, जब तक के लिए stay tuned, keep sharing, keep learning, keep studying, okay. So मिलते हैं अगले लेसन में, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day, thank you.